दोस्तों अगर आप Amazon पर business कर रहे हैं, Amazon पर online retailing कर रहे हैं, तो ये problem आपने भी शायद कभी ना कभी face करी ही होगी, अगर आपका product काफी अच्छा भिगता है, ये सब दिक्कत है, तो एक दिक्कत हमेशा generally लोगों को आती हुआ पे, आपका जो hit product होता, winning product होता, जिसमें copy कर लेंगे, product को copy कर लेते हैं, या उसके अलावाज अपने details दी हुई होती है, description होते हैं, bullet points होते हैं, बहुत सरी चीजे होते हैं, तो वो लोग copy कर लेते हैं, तो अपने पूरी महनत खराब होने का उसमें डर रहता है, और कई बार महनत खराब हो भी जाती है, तो अब क्या करूंगा, Amazon पर जाके copyright infringement का case करूंगा, अब उसमें क्या होगा, Amazon कोई legal company तो है नहीं, Amazon के पास कोई ज्यादा विशेश अधिकार तो है नहीं, उसको temporarily suspend कर दिया जाएगा, सामने वाले seller को, जिसने आपके product को आके copy किया, आपके listing को आके copy किया है, अब वो seller क्या होगा ठीका, नया बंदा होगा, तो डर जाएगा, उसको डर लगेगा कि ठीका, यार बार-बार मेरा account suspend किया जा रहा है, temporarily, 7 दिन के लिए suspend किया, उतने दिनों के लिए बिजनेस हैंपर होई जाता है, तो कई बार कुछ seller तो इन चीज़ों से बाज आ जाते हैं, लेकिन कई लोग इन चीज़ सबसे बेस्ट चीज़ यह जो आप कर सकते हो है कि आप अपना copyright ट्रेडमार्क ले लो एक अपना, अपना brand name रेजिस्टर करवा लो, कितना खर्चा आएगा, 6,7,8,000 इतना ही, अलग अलग लग सी अपने अपने हिसाब से चार्ज कर लेते हैं, 6,7,8,000 इस से ज कोई करना भी चाहेगा, आपके brand name से बेजना तो उसको आपसे authorization letter लेना पड़ेगा, तो जब आप authorization letter दोगे, आप चाते हो अपना business expand करना, अपने brand को जाधा famous करवाना, ठीक है, तो आप दोगे तब ही वो बेज पाएगा, तो authorization letter का ये फायता होता है, तो इस तरह से brand name लेन ही पड़ेगा, और कोई मतलब है भी नहीं, online business कोई भी बंदा business start करता है, online हो जाचे कोई सा भी हो, सब अपना एक career देखते हैं, ठीक है, अपने पुरी जिन्दगी को career, एक अच्छा career सोच की business start करते हैं, तो ये चीज़े नए बंदों पता नहीं होती है, जो business start करने वाले लोग होते हैं, हमें experience से 7-8 साल होगा, तो ये ही मैं कहना चाहूँगा, trademark register करवा हो, brand name register करवा हो, और उसके बाद ही आप आराम से Amazon पर या किसी भी other portal पर business करो, तो आपको ये copyright infringement, case waste करना, ये सब फाल्दू जीज़े, इन से कुछ होता तो, कुछ है नहीं फाल्दू, trademark लो, और से business करो